sharad pawar भी अपने घर से बाहर निकल रहे हैं। सिल्वर ओक उनका घर है और कल एक अहम मीटिंग है। आपको पता है कि जिस तरह से ajit pawar ने 5 जुलाई यानी कल एक मीटिंग बुलाई है, उसी तरह से sharad pawar ने भी अपने घर पर कल मीटिंग बुलाई है। तो इसमें तमाम जो नेता हैं, जिसमें जिला स्तर के नेताओं को भी आमंत्रित किया गया, बुलाया गया है और कल ये पावर प्ले जो होगा ये तय कर देगा कि आखिरकार किस गुट के पास कितने विधायक हैं या फिर कितने सांसद हैं, कितने नेता हैं। तो sharad pawar का ये घर आप देख रहे हैं। sharad pawar अपने घर से निकल चुके हैं, उनके, उनका जो काफिला है वो बाहर निकलता हुआ नजर आ रहा है। कल का दिन भी बहुत अहम रहा था जब sharad pawar सातारा गए थे। कराड़ में जाके उन्होंने यशवंत राव चव्हाण के समाधि स्थल पर जब अपने समर्थकों से बात की थी तो उन्होंने दो टूक कहा था कि अभी ये खेल खत्म नहीं हुआ है और चेतावनी देते हुए उन्होंने कहा था कि कुछ महीने के अंदर ही आप देखेंगे कि किस तरह से चीजें बदलने लगेंगी और पिक्चर और क्लियर हो जाएगी। उनका कहना है कि अभी तो क्या है कि धूल उड़ रही है, जिस दिन ये धूल बैठ जाएगी तब आपको साफ-साफ नजर आएगा कि आखिरकार हकीकत क्या है। तो साफ संदेश था sharad pawar का ajit pawar को। और साथ ही जिस तरह से कुछ विधायकों के पाला बदलने की बात सामने आ रही है और साथ ही जिस तरह से कुछ सांसदों के पाला बदलने की बात आ रही है, यानी जो पहले अजीत गुट से अब शरद गुट में जाने की बात सामने आई है, उसके बाद भी अब देखना है कि आखिरकार चाचा और भतीजे के बीच जो पावर प्ले है आखिरकार किस रुख पर जाता है। और कल की जो मीटिंग होगी दोनों ही गुटों की वो बहुत अहम होने जा रही है। sharad pawar ने जिस तरह से चेतावनी bjp को भी दी है और कहा है कि bjp को भी उसकी औकात वो दिखा देंगे, तो ऐसे में अब देखना है कि आखिरकार जिन्हें चाणक्य कहा जाता है महाराष्ट्र की राजनीति का, चव्हाण को, अ, अ, माफ कीजिएगा ajit pawar को, तो वो क्या फैसला लेते हैं और वो किस चाणक्य नीति को अपनाते हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।